बहुत बहुत स्वागत है आपका तंद्रूस जीवन चैनल पर आज बात करेंगे प्रेगनेंसी के दौरान ऐसे हैरानी जनक बदलावों की जिनके बारे में ज्यादतर गरवती महलाओं को पता ही नहीं होता वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लें सबसे पहला है गरभाशे का बढ़ना प्रेगनेंसी का समय बढ़ने के साथ साथ यूट्रस यानि की गरभाशे का आकार भी बढ़ता है लेकिन आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि इसी तरह प्रेगनेंसी का समय बढ़ने के साथ साथ गरभ Blood supply बढ़ना Pregnancy के दौरान गरवती महला के, शौरी में Blood की सप्लाई पहले के मकाबले बहुत बढ़ जाती है लेकिन यह जानकर आपको बहुत हैरानी होगी कि इस दौरान प Avec涃 महला के पूरे शौरी में कुल खून की मात्रा का 50 % हिसा बढ़ जाता है जो कि गर्भस्त शिशु के विकास के लिए जरूरी होता है कमजोर हो जाती है हड़िया प्रेगनेंसी के दौरान रिलैक्सी नामक हार्मोन बनता है जो कि गरवती महला के बहुत से अंगों विशेश कर योनी के आसपास के एरिये को बहुत नाजुक बना देता है और इससे गरवती महला की हड़ियां भी बहुत नाजुक और कमजोर हो जाती है गरव में रहते हुए ही मादा ब्रून के बन जाते हैं अंडे दोस्तो आपको ये जानकर भी बहुत हैरानी होगी कि अगर किसी महला के गरव में मादा यानि की लड़की का ब्रून है तो गरम में रहते रहते ही लड़की के भृून के सभी अंडे विक्सित हो जाते हैं जो कि उसे पूरी जिन्दगी भर चाहिए होते हैं शिशु गरम में ही करने लगता है अधबुद हरकते प्रेगनेंसी बढ़ने के साथ साथ गरम में शिशु का शारिरिक और मानसिक विकास भी होता जाता है और इसी तरह गरम में शिशु विबिन परकार की गत्विदियां भी करने लगता है जैसे कि शिशु गर्म में हलचल करता है, लाट चलाता है, हात और सिरह लाता है, अंगूठा चूसने लगता है, बाहर की आवाजें सुनने लगता है और यहां तक कि अपनी मां की आवाज भी पहचानने लगता है गरभास्त शिशु अपनी मां से शारिरिक और मांसिक रूप से जुड़ा होता है इसलिए गरभती महला के खुश या उदास होने पर गरभास्त शिशु भी परभावित होता है और वह भी खुश या उदास हो जाता है बच्चा गरब में तरां तरां के मुँ बनाना सीख लेता है दोस्तों गरभस्त शिशू की कुछ गतविदियां या हरकतें आप शायद अल्टरा सौन में भी देख सकती है और अगर गरब में जुड़वा शिशू हो तो वह भी एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए या फिर एक दूसरे को लाग चलाते हुए भी दिख सकते हैं गरभस्त शिशू के बाल प्रेगनेंसी का समय बढ़ने के साथ साथ गरब में शिशू विक्सित होता जाता है और इसी तरह शिशू के पूरे शिरीर में बाल भी आ जाते हैं जिसे की लेनूगो कहते हैं और ज्यादातर मामलों में जनम से पहले ये सभी बाल जड़ भी जाते हैं बच्चे की रोने की आवाज सुनकर गरवती महला के शिरीर में ही बनने लगता है दूद दोस्तो प्रेगनेंसी के आखरी हफतों में जब प्रेगनन महला किसी भी अन्या बच्चे के रोने की आवाज भी सुनती है तो उसके शिरीर में अपने आप दूद बनने लग जाता है प्रेगनेंसी के आखरी हफतों में ही महला का शरीर दूद बनाना शुरू कर देता है और ऐसे में जब किसी और का बच्चा भी रो रहा होता है तो आवाज को सुनकर गरवती महला का दिमाग सिगनल देने लगता है जिससे की आश्चारे जनक रूप से उसका शरीर अपने आप दूद बनाने लगता है तो दोस्तों यह थी प्रेगनेंसी की कुछ हैरानी जनक बातें अभी के लिए इतना ही